दोस्तों, कई बार ऐसे होता है कि हम लोग ट्रेन के द्वारा कहीं जाने वाले होते हैं, उसके लिए रेलवे स्टेशन पे जाते हैं और रेलवे स्टेशन पे जाने के बाद हमारे मोबाइल का नेटवर्क काम नहीं करता है। उस समय हमें ज़रूरत होता है किसी से वाईफाई कनेक्ट करने का, क्योंकि हमारे मोबाइल का नेटवर्क काम नहीं करता। ऐसे में आपको पता होगा दोस्तों, 80 से 90 परसेंट स्टेशन पे वाईफाई अवेलेबल होता है रेलवे का फ्री वाईफाई। आप चाहे तो उसे यूज कर सकते हैं अपने मोबाइल से कनेक्ट करके। इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे, railway wifi को कैसे अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे कोई पासवर्ड नहीं होता और वो मतलब जैसे वाईफाई अपना ओपन किए और कनेक्ट नहीं हो पाता है आसानी से, उसे कैसे करना है इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए video करते हैं स्टार्ट। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, video को लाइक करें ताकि ऐसे ऐसे video आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इस मोबाइल में अभी हमने इंटरनेट ऑफ कर रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल डेटा ऑफ है। इसके बाद यहाँ पे मैं यूट्यूब भी अगर ओपन करते हैं, वहाँ पे भी आप देख पाएंगे कि यूट्यूब ओपन नहीं होगा, मतलब उसमें वीडियो प्ले नहीं होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यू आर ऑफलाइन यहाँ पे आ रहा है, मतलब मोबाइल डेटा ऑफ है और यहाँ पे इंटरनेट काम नहीं कर रहा। सबसे पहले यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करने के लिए रेलवे का सबसे पहले अपने फ़ोन में वाईफाई ओपन करेंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पे सिंपली क्लिक करके रखेंगे दो सेकेंड और यहाँ पे कुछ इस तरह का आ जाएगा। आप सेटिंग से भी जा कर के इसे ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जियो नेट पहले से कनेक्ट है, इसलिए यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है रेल वायर के नाम से आएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से इस पे क्लिक करके और कनेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने इस पे क्लिक कर दिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्टेड हो चुका है, मतलब कनेक्ट हो चुका है। लेकिन अभी भी इस मोबाइल में इंटरनेट काम नहीं करेगा। इसके लिए सिंपली थोड़ा सा वेट करेंगे और ऑटोमेटिक ब्राउज़र ओपन हो जाएगा, या फिर आपके मोबाइल पे एक नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे और आपको कुछ इस तरह के देखने को मिलेगा। जब तक आप यहाँ से कुछ प्रक्रिया नहीं करते हैं तब तक आपके मोबाइल में इंटरनेट काम नहीं करेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है welcome to RailTel fast WiFi. अगर आपके मोबाइल में ऑटोमेटिक ब्राउज़र ओपन नहीं होता है, इसके लिए नोटिफिकेशन में जाएंगे, वहाँ पे आपको कुछ ही देर में देखने को मिलेगा। सिंपली नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, आप आ जाएंगे इस पेज पे। यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, जिस मोबाइल नंबर का ओ आप यहाँ पे फिल कर सके। कोई भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली फिल करने के बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओटीपी डालेंगे। जो मोबाइल नंबर आपने फिल किया था उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा वेरीफाई के लिए। उसके बाद ओटीपी डालने के बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे ओटीपी फिल कर चुका हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक कर चुका हूँ। जब आप अपने मोबाइल में मोबाइल नंबर और ओटीपी डालकर नेक्स्ट करेंगे, इसके बाद आपको दो प्लान देखने को मिलेगा, फ्री प्लान और सेकेंड यहाँ पे मिल जाता है पेड प्लान, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप पेड प्लान सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे आपको कुछ पैसा पे करना पड़ेगा और यहाँ पे आपका मोबाइल नेटवर्क फास्ट चलेगा। लेकिन अगर आप फ्री प्लान सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे नॉर्मल स्पीड होता है। सिंपली यहाँ पे फ्री में यूज करने के लिए फ्री प्लान पर ही क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अबाउट रेल टेल आ चुका है, मतलब जो अपने अपने मोबाइल से कनेक्ट किए हैं वाईफाई, उसके बारे में यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। अगर आप चाहे तो रीड कर सकते हैं। नीचे आपको मिल जाएगा रीड मोर का ऑप्शन। अगर आप इसके बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं, इसके लिए आप सिंपली रीड मोर पर क्लिक करेंगे और इसके बारे में और ज़्यादा जान सकते हैं। फ़िलहाल इस फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। इसके लिए चलते हैं यूट्यूब में और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि यूट्यूब प्ले हो चुका है, मतलब यहाँ पे वीडियो आ चुका है। अगर मैं यहाँ पे एक वीडियो पे क्लिक करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ, सिंपली इस पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे वीडियो प्ले हो चुका है। वीडियो चल रहा, बहुत फास्ट भी चल रहा है, स्लो नहीं चल रहा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं मोबाइल डेटा भी आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मोबाइल इंटरनेट ऑफ किया गया है और वाईफाई कनेक्ट है। रेल का जो वाईफाई होता है वो यहाँ पे कनेक्ट किया गया है। फिर भी यहाँ पे यूट्यूब में वीडियो बहुत फास्ट चल रहा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। स्क्रॉल ऑफ स्क्रॉल डाउन करने के बाद जो भी वीडियो आ रहा है सारे फास्ट ओपन हो रहा है। ऐसे करके आप कहीं भी स्टेशन पे जाते हैं तो रेलवे का वाईफाई यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको कुछ बातों का ध्यान देना है। रेलवे की तरफ से जो वाईफाई प्रोवाइड किया जाता है इमरजेंसी के लिए प्रोवाइड किया जाता है। मतलब आप कभी किसी स्टेशन पे जाते हैं, वहाँ पे आपकी मोबाइल का इंटरनेट काम नहीं करता है, उस समय आप चाहते हैं किसी ट्रेन का स्टेटस देखना या फिर कोई टिकट बुक करना या फिर कुछ भी काम हो, कोई अदर भी काम हो तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं रेलवे का वाईफाई कनेक्ट करके और वीडियो अपलोड करना या फिर डाउनलोड करना, वो आप नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे लिमिट दिया गया है और लिमिट जब ख़त्म हो जाएगा उसके बाद आपके मोबाइल में इंटरनेट काम नहीं करेगा।
इस बात को आपको ध्यान देना है और वाईफाई यूज करना है रेलवे का जो प्रोवाइड किया जाता है। ऐसे करके आप अपने मोबाइल से रेल का वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। चलिए इस video में इतना ही। अगर आपका कोई और क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अगर ये video आपके लिए हेल्पफुल हो तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें। चलिए फिर मिलते हैं अगले video में।